जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि तांग शांग जब मेडिटेट कर रहा था तो एकदम क्वान रेंजियो को जो कि अब गॉड बन चुकी है, उसके सामने आ गई है और उसे कहती है कि मैंने तुम्हें एक चांस और देने का डिसाइड किया है। क्वान रेंजियो की इमेंस गॉड ऑरा ने तांग शांग को जकड़ लिया है और तांग शांग भी हिल नहीं पा रहा है और तांग शांग ने पहली बार अब गॉड की ताकत को देखा है। क्वान रेंजियो कहती है कि मैं जितने भी स्पिरिट मास्टर्स से मिली हूँ, तुम सबसे ज़्यादा टैलेंटेड स्पिरिट मास्टर हो और मैं ये दावे के साथ कह सकती हूँ कि अगर मैंने तुम्हें सपोर्ट किया तो फ्यूचर में तुम ज़रूर मेरी जितनी हाई पोजीशन पर पहुँच पाओगे। तांग शंग जैसे तैसे उसके ऑरा से खुद को आज़ाद करता है और कहता है कि तुम मेरी तारीफ़ कर रही हो या धमकी दे रही हो। क्वान रेंजियो कहती है कि ये एक इनविटेशन है और अब ये दूसरी बार है कि मैं तुम्हें इनवाइट कर रही हूँ। एक कॉम्पिटिटर के रूप में मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ, तुम्हारा सम्मान करती हूँ, इसलिए आज मैं तुम्हारे सामने खड़ी हूँ। तुम सिर्फ़ अपनी फैमिली और फ्रेंड्स की चिंता करते हो, लेकिन अगर तुम मुझे फॉलो करोगे तो मैं खुद उन सभी की रक्षा करूँगी। जब मैं इस पूरी धरती को यूनाइट कर दूँगी तो तुम्हारा सिर्फ़ यहाँ सम्मान ही नहीं किया जाएगा, बल्कि इस पूरी धरती को भी मैं तुम्हारे साथ शेयर करूँगी। अगर तुम मेरे साथ कोऑपरेट करो तो हम यहाँ के गॉड बन सकते हैं और इस धरती पर एक साथ राज कर सकते हैं। टैंग शैंग कहता है कि तुम आखिर मुझ पर यह एहसान क्यों कर रही हो? सिर्फ़ मेरे अंदर के पोटेंशियल को देखकर। क्या तुम्हें डर नहीं कि अगर मैं गॉड बन गया तो मैं तुम्हें फिर फ्यूचर में बिट्रे कर दूँगा? क्वेन रेंजियो कहती है कि मैं तुम्हें जानती हूँ, तुम उनमें से नहीं हो जो प्रॉमिस करने के बाद तोड़ दे। हालाँकि तुमने हमेशा से मेरे प्लान्स बिगाड़े हैं, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें आज ये मौका दे रही हूँ कि मेरा साथ दो मेरे मिशन में। अब तुम अपना आंसर बताओ। टैंग शैंग कहता है कि तुम्हारा ऑफ़र कुछ ज़्यादा ही आकर्षित है, लेकिन मेरा आंसर अभी भी सेम है। मैं तुम्हारे साथ कभी नहीं जुड़ूँगा। क्वान रेंजियो को गुस्सा आ जाता है और वो कहती है कि तुम ये जानते हुए भी कि मैं गॉड बन गई हूँ, मुझे रेसिस्ट कर रहे हो। वो अपने ऑरा से तांग शैंग को फिर से बांधने लगती है, लेकिन तांग शैंग अब भी कहता है कि मैं किसी गॉड के लिए अपने एनिमी के सामने सरेंडर नहीं कर सकता हूँ। मैं अपने फ्रेंड्स, फैमिली और रिलेटिव्स को भला कैसे छोड़ दूँ तुम्हारे सपने को पूरा करने के लिए? मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि अगर मुझे मरना भी पड़े तो मैं मौत को स्वीकार कर लूँगा, क्योंकि ह्यूमिलिएशन में जीने से अच्छा मौत है। टैंग शैंग फिर तुरंत अपने ट्राइडेंट का सेकंड अटैक, जिसका नाम पॉइंट ऑफ़ नो रिटर्न है, उसका यूज़ करता है और अपने ट्राइडेंट को क्वान रेंजियो को देकर मारता है। लेकिन क्वान रेंजियो अब एक गॉड है और वो इस ट्राइडेंट को अपने एक ही हाथ से रोक देती है और इतने बड़े ट्राइडेंट को अपनी उंगलियों पर नचाकर पकड़ लेती है और कहती है कि ये डिवाइन स्वॉर्ड सिर्फ़ गॉड पर ही अच्छी लगती है। वो फिर जैसे ही दोबारा तांग शैंग को देखती है तो तांग शैंग वहाँ से गायब हो चुका था और वो समझ जाती है कि तांग शैंग ने ये तरीका मुझे हराने के लिए नहीं, बल्कि छुपने के लिए यूज़ किया है। लेकिन तांग शैंग उसमें से भी नहीं जो युद्ध छोड़कर भाग जाए और वैसे भी किसी को भी गॉड बनने के लिए डिवाइन स्वॉर्ड चाहिए होता है और वो अपना ट्राइडेंट लिए बिना कैसे भाग गया। लेकिन वो तांग शैंग को ढूँढने का डिसाइड करती है क्योंकि सी और स्काई एक दूसरे के नेचुरल एनिमी हैं और या तो वो एक साथ मिलेंगे या एक दूसरे को तबाह करेंगे, इसलिए वो अपने ऑरा को हर तरफ़ फैलाने लगती है। तांग शैंग जंगल में भाग रहा है और वो प्रिज्म से इनविजिबल हुआ पड़ा है। वो जहाँ जहाँ जा रहा है, अपने ब्लू सिल्वर ऑरा को फैला रहा है ताकि उसे एनर्जी मिलती रहे। यहाँ काफ़ी ब्लू सिल्वर प्लांट्स है और उसके लिए ये नेचुरल एडवांटेज की तरह काम कर रहे हैं। टैंग शैंग भागे जा रहा है और सोचता है कि अगर क्वान ने मुझे यहाँ ढूंढ भी लिया तो मैं यहाँ नेचुरल टेरेन की वजह से शायद एडवांटेज में रहूँ। वो फिर ब्लू सिल्वर प्लांट के थ्रू ये इन्फॉर्मेशन कि क्वान रेंजियो गॉड बन चुकी है, इसे आसपास ब्लू सिल्वर प्लांट्स में फैला देता है ताकि ये न्यूज़ ब्लू सिल्वर प्लांट्स के थ्रू ट्रैवल करते हुए तांदो एम्पायर तक पहुँच जाए। हालाँकि ये तरीका थोड़ा वीक है, लेकिन तरीका कामगार है। ये इन्फॉर्मेशन का एक नेटवर्क बन जाएगा और तीन चार दिन में ट्रैवल करते हुए तियांदो एम्पायर तक पहुँच जाएगा और जियालिंग तान के फोर फ्रंट पर उसकी मॉम प्रेजेंट है, जो उसके इस इन्फॉर्मेशन को समझ पाएगी। वहीं क्वान रेंजियो अपने गॉड ऑरा को फैला रही है और जो भी ब्लू सिल्वर प्लांट उसके अंदर आ रही है, वो तबाह हो जा रही है। आसपास की वनस्पतियाँ भी खराब हो रही हैं और क्वान रेंजियो का ऑरा बहुत ज़्यादा खतरनाक है, जो फैलता ही जा रहा है और तांग शंग उसके ऑरा से बचने की हर एक संभव कोशिश कर रहा है। क्वान रेंजियो फॉरेस्ट के अलग अलग एरिया में इसे फैला रही है और उसके शो होने का वेट कर रही है और तांग शंग एक गॉड से छुप नहीं सकता है क्योंकि ह्यूमन स्पीड की एक लिमिट होती है। तांग शंग समझ जाता है कि भागते रहने से सोल्यूशन नहीं निकलेगा, इसलिए वो और ज़्यादा अपनी एनर्जी वेस्ट ना करते हुए आसमान में आ जाता है। क्वान रेंजियो कहती है कि मैंने सोचा नहीं था कि तुम खुद को रिवील कर दोगे। तांग शंग के चेहरे पर बिल्कुल भी डर या घबराहट नहीं थी और ये देखकर क्वान रेंजियो हैरान है और वो कहती है कि तुम नाम मात्र के लिए भी घबराए हुए नहीं लग रहे हो। आखिर इतना कॉन्फिडेंस आता कहाँ से है? तांग शंग कहता है कि तुम एंजल गॉड हो। क्या अगर एक ह्यूमन तुमसे एक बेट लगाए तो क्या तुम उसे एक्सेप्ट करोगी? क्वान रेंजियो ये सुनकर चौंक जाती है और कहती है कि तुम सच में अपने डर को छुपाने में अच्छे हो। अभी तक तुम सिर्फ़ टाइम को डिले करने का ही रास्ता ढूंढ रहे हो, बट अब नहीं। अब तुम अपनी बेट बताओ कि क्या है। तांग शंग कहता है कि बेट बहुत आसान है, हम दोनों फाइट करेंगे, लेकिन बिना किसी डिवाइन वेपन के, और 30 मिनट तक हम ये फाइट करेंगे। अगर 30 मिनट के अंदर तुमने मुझे पकड़ लिया तो तुम जीत जाओगे, और अगर तुम जीत गए तो मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मैं तुम्हें सर्व करने के लिए तैयार हो जाऊँगा, लेकिन अगर तुम हार गए तो तुम मेरे ट्राइडेंट को वापस लौटा देना और फिर मुझे तीन दिन का समय देना यहाँ से बाहर निकलने का। तीन दिन बाद तुम मुझे पकड़ सकती हो अगर चाहो तो, और फिर अगर तुमने मुझे पकड़ लिया तो मैं तुम्हारे सामने सरेंडर कर दूँगा। क्वेन रेंजू ये सुनकर हैरान है कि तांगशंग इतना बड़ा गैम्बल कर रहा है। वो कहती है कि तुम इतने कॉन्फिडेंट कैसे हो कि तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें तीस मिनट में नहीं पकड़ पाऊँगी। ये मत भूलो कि बिना डिवाइन वेपन के भी मैं एक गॉड हूँ। तांगशांग कहता है कि क्या अब फिर तुम इस बेट को एक्सेप्ट करती हो या नहीं, जिस पर वो कहती है कि ठीक है, लेकिन बेट के खत्म होने तक मैं इस ट्राइडेंट को नहीं लौटाऊँगी। इस डिवाइन वेपन की वजह से वुहान एम्पायर का बहुत लॉस हुआ था और जब तक तुम मेरे साथ अलायंस नहीं बना लेते ये तुम्हें नहीं मिलेगा। वो फिर इस ट्राइडेंट को दूर फेंक कर इसको शील्ड से कवर कर देती है। तांग शंग कहता है कि हमारा अलायंस कभी नहीं होगा क्योंकि मैं तुम्हें जीतने नहीं दूँगा। और फिर वो अपने स्पिरिट रिंग्स को बाहर निकालता है और इतनी पावरफुल स्पिरिट रिंग्स को देखकर क्वान रेंजियो हैरान हो जाती है और वो समझ जाती है कि क्यों तांग शंग इतने कॉन्फिडेंस से बोल रहा है कि वो एक गॉड तक से बच पाएगा। और फिर ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।